हम्म। एक बार ऐड हो जाइए। चलिए, हमारा जो चैप्टर है आज का, वो चैप्टर है akhbaar mai naam। इस कहानी के अंतर्गत क्या बताया गया है कि जीवन में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नाम कमाने और प्रशंसा प्राप्त करने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। बस उनको चाहिए कि हमारा नाम होना चाहिए, हमारी प्रसिद्धि होनी चाहिए, केवल पेपर में हमारा नाम छप जाए, लोग हमें अपने नाम से जाने। ऐसा ही कुछ पाने के लिए इस जो चैप्टर में एक बच्चे ने क्या किया वो सारा हमको बताया जा रहा है। इस कहानी के पात्र भी चाहता है, पात्र मतलब पात्र कौन हो गया, जिसके ऊपर ये कहानी, कहानी में जो जो किरदार होते हैं वो पात्र के नाम से जाने जाते हैं।
Good afternoon ma'am.
Good afternoon, समझ में आ गया? कहानी में जो जो लोग हैं यहाँ पर वो पात्र के नाम से जाने जाते हैं कि लोग उन्हें जाने और उनका नाम भी akhbaar में छपे।
Yes ma'am.
पाठ को पढ़कर जानिए कि गुरदास नाम के बालक की akhbaar में नाम छपवाने की इच्छा का क्या परिणाम हुआ, क्योंकि वो बच्चा चाहता था कि मेरा भी नाम akhbaar में छपे और लोग मुझे मेरे नाम से जाने। उसके लिए उसने क्या-क्या प्रयास किए वो ही इस कहानी में बताया गया है। ओके, <clears throat> जून का महीना था, तो जून के महीने में हम सब जानते हैं गर्मी का समय होता है। दोपहर का समय और कड़ी धूप थी। ड्रिल मास्टर साहब ड्रिल करा रहे थे। आप भी अपने स्कूल में ड्रिल करते हो ना, जब अपना स्कूल रनिंग में था तब हम लोगों ने जो प्रोग्राम्स हुए उसमें किए ये सब चीज़ें। तो ड्रिल मास्टर साहब ड्रिल करा रहे थे और मास्टर साहब ने लड़कों को एक लाइन में खड़े होकर डबल मार्च करने का ऑर्डर दिया। लड़कों की लाइन में मैदान का एक चक्कर पूरा कर, कर दूसरा आरंभ ही था कि अनंत राम गिर पड़ा। आरंभ का मतलब होता है शुरू होना, प्रारंभ होना, स्टार्ट होना, आरंभ मतलब।
शुरुआत।
और अनंत राम यहाँ पे कौन है? अनंत राम एक बच्चा है। यहाँ पर एक बच्चे का नाम है अनंत राम। मास्टर साहब ने पुकारा और लड़के लाइन से बिखर गए। बिखर गए मतलब जो एक क्यू बनी थी, एक लाइन बनी थी, वो लाइन टूट गई। मास्टर साहब और दो लड़कों ने मिलकर अनंत राम को उठाया और बरामदे में ले, ले गए, क्योंकि कौन सा ब-, एक बच्चा था, उसका नाम क्या था, अनंत राम, वो गिर गया था, उसको चक्कर आ गए थे। आपने भी देखा ना, जब कई बार हम लोग असेंबली के टाइम में होता था कि धूप बहुत तेज़ है, गर्मी का समय है, सुबह के समय, तो बच्चे कई बार चक्कर आ जाते थे, गिर जाते थे। ऐसा ही कुछ उनके साथ हुआ। मास्टर साहब ने दो लड़कों को मिलकर अनंत राम को उठाया और बरामदे में ले गए, मतलब छाया वाली जगह पर ले गए। मास्टर साहब ने एक लड़के को दौड़कर पानी लाने का हुक्म दिया। हुक्म का मतलब क्या होता है? आदेश देना।
ऑर्डर आदेश देना।
आदेश दिया।
हाँ एक आदेश दिया कि दो हाँ ऑर्डर ऑर्डर तो इंग्लिश वर्ड हो जाएगा, है ना?
मैम ऑर्डर.
इसलिए हुक्म का मतलब आदेश दिया। दो तीन लड़के अपनी कॉपियाँ लेकर अनंत को हवा करने लगे और अनंत के मुँह पर पानी के छींटे मारे गए, ठीक है? उसे होश आते आते हेडमास्टर साहब भी आ गए और अनंत राम के सिर पर हाथ फेर कर पुचकार कर उन्होंने तसल्ली दी। तसल्ली से थोड़ा सा सांत्वना देना, तसल्ली देना, राहत देना मतलब वो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाए। पुचकार कर मतलब बहुत प्यार से। स्कूल का चपरासी एक तांगा लेकर आया और दो लड़कों के साथ मास्टर अनंत राम को उसके घर पहुँचा पहुँचाने गए। स्कूल भर में अनंत राम के बेहोश हो जाने की खबर फैल गई और स्कूल में सब उसे जान गए। यानी कि किस कारण से जान गए? क्योंकि वैसे तो स्कूल में इतने बच्चे होते हैं तो पता नहीं चलता, एक दूसरे को जानते ही हैं।
होश के कारण वो बेहोश हो गया था।
लेकिन वो गिर गया था, चक्कर आने के कारण वो नज़रों में, सबके नज़रों में आ गया और लोग जान गए कि अच्छा ये वही लड़का है जो उस दिन गिर गया था। धूप में दौड़ते समय गुरदास लाइन में अनंत राम के दो लड़कों के बाद था। अब देखो यहाँ पे जो पूरी कहानी है वो किस बच्चे के नाम पर है? गुरुदास गुरुदास जो बच्चे का नाम है तो वो अपने बारे में बत, उसके बारे में बता रहे हैं कि गुरदास लाइन में अनंत राम के दो लड़कों के बाद में था। यह घटना हो जाने के बाद वह सोच रहा था कि अगर अनंत राम की जगह वही बेहोश होकर गिर पड़ता तो वैसे उसे चोट आ जाती तो कितना अच्छा होता। अब देखिए अनंत राम इस बात को लेकर के किस तरह से अपने आप को कर रहा है कि अगर वह चोट उस बच्चे को आ जाती, किसको? अनंत राम को आ जाती तो जिस तरह से अनंत राम को सब लोग जानने लग गए, वो उसे भी सब लोग जान जाते। आह भर करके उसने सोचा, आह भरने का मतलब क्या होता है? किसी दुख भरी आवाज़ ओह, ऐसे मतलब उसको अफसोस हो रहा था। अब आह भरने का मतलब होता है अफसोस करना। आ भर करके उसने सोचा कि सब लोग उसे जान जाते और उसकी खातिर होती। समझ में आ गया? जैसे कि उस, उसकी खातिर हुई थी, वैसे गुरदास की होती, ऐसा उसने सोचा।
यस मैम
यानी कि उस बच्चे ने अपने दिमाग से होता है ना कि किसी चीज़ को देख करके आप क्या क्या सोचते हो, क्या रिएक्ट करते हो। तो उसके बेहोश हो जाने से गुरदास के मन में ऐसी भावना आ गई, क्योंकि वो भी ये चाहता था कि लोग मुझे जाने। कक्षा में गुरदास की कुछ ऐसी ही हालत थी। अब देखिए, उस बच्चे का नेचर ही कुछ ऐसा था कि वो चाहता कि था कि लोग मुझे मेरे नाम से जाने। गणित के मास्टर साहब सवाल लिखा करके बेंचों के बीच में घूमते हुए नज़र डालते रहते थे कि कोई लड़का नकल या कोई दूसरी बेजा हरकत, बेका, बेजा हरकत का मतलब क्या होती है? कोई और दूसरी हाँ हरकत तो नहीं, कुछ ऐसा गलत काम तो नहीं कर रहा है।
बेकार हरकत।
लड़कों के मन में यह होड़ चल रही थी, होती है कि सबसे पहले सवाल पूरा करके कौन खड़ा होता है। जब आपको टीचर इस तरह का देती है, कोई टास्क देती है क्लास में, तो आपके मन में भी यही होता है ना कि सबसे पहले जो मैम ने टास्क दिया है उस टास्क को हम कंप्लीट करके दिखाएँ और फर्स्ट नंबर पे आ जाएँ, है ना।
Yes ma'am.
तो इसी होड़ा होड़ी में फर्स्ट सेकंड थर्ड तक जो बच्चे आ पाते हैं वो आ पाते हैं। उसके बाद जब फोर फाइव सिक्स होते हैं तो जो लास्ट के बच्चे होते हैं वो करना सोचते हैं अब छोड़ो, अब तो सबने तो कर ही लिया, मैम मेरा तो चेक करेगी नहीं, जाने दो। लेकिन उसमें लॉस किसका होता है?
उन बच्चों का।
हमारा ही लॉस होगा ना, उनका ही लॉस होगा, क्योंकि वो जो फर्स्ट आने वाले हैं वो तो सीख रहे हैं करने का, लेकिन लास्ट वाले हमेशा ये सोच के रह जाते हैं अब मैम मेरा वर्क तो चेक करेगी नहीं, इसलिए छोड़ो, तो यानी कि वो ही काम में पीछे रह जाते। तो ऐसा ही यहाँ पे बताया गया है कि सभी के मन में जब वो मास्टर साहब सवाल देते थे तो ये होता था कि देखते हैं सबसे पहले पूरा कौन करके दिखाता है। आगे देखें, गुरदास बड़े यत्न से अपना मस्तिष्क कॉपी पर रगड़ देता है। मस्तिष्क का मतलब होता है अपना दिमाग। कॉपी पे गड़ा देता और उंगलियों पर गुणा योग करके उत्तर तक पहुंच ही रहा होता है कि बनवारी सवाल पूरा करके खड़ा हो जाता है। अब मस्तिष्क कॉपी पे गड़ा देता है मतलब अपना पूरा ध्यान, पूरा ध्यान उस सवाल को करने में लगा देता है, अपना पूरा टाइम उसी में व्यस्त हो जाता है। लेकिन जब आपको ऐसा लगता है कि बस मैं अब पूरा करके देने वाला हूँ और उससे पहले आपको कोई कॉपी दे देता है टीचर को, तो आपके मन में थोड़ा सा ही आ जाता है कि काश मैं थोड़ा और जल्दी करता तो सबसे फर्स्ट नंबर मेरा ही आ जाता है। ऐसा ही यहाँ गुरदास के संग होता था कि उसने पूरी मेहनत करके उस क्वेश्चन को करने की कोशिश करता, गुना भाग करके, जो मल्टीप्लाई माइनस प्लस करके, लेकिन उससे पहले बनवारी नाम का जो एक बच्चा था उसने उसे पूरा करके खड़ा हो गया। गुरदास का उत्साह भंग हो जाता। उत्साह मतलब होता है कि जिस लगन के साथ वो क्वेश्चन को कर रहा होता था वो क्वेश्चन करने में उसका मन खराब हो जाता था, क्योंकि उसे लगता था कि मुझसे फर्स्ट तो, क्योंकि देखो जब कोई प्रतियोगिता होती है तो किसको देखा जाता है, फर्स्ट को चुना जाता है और सबका ध्यान फर्स्ट पे रहता है। बाद में आप चाहे कितने भी नंबर पे आए, आपके ऊपर कोई ध्यान नहीं दे। तो हर एक की इच्छा क्या होती है कि मैं फर्स्ट नंबर पर आ, आ जाऊँ, उसके लिए वो हर तरह का प्रयत्न भी करता है। लेकिन जब आपको पता पड़ता है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड तो आ चुके हैं, तो बाद वाले बच्चे अपने आप को छोड़ देते कि अब जाने दो, अब तो फर्स्ट सेकंड तो निकल ही चुका है। लेकिन मेरा कहने का तरीका ये है आपको समझाने का कि हमें जीवन में कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। आप लास्ट तक उस चीज़ को करते रहना चाहिए। एक बार हम पीछे रहेंगे, दो बार रहेंगे, तीन बार रहेंगे, दस बार रहेंगे, कहीं ना कहीं तो हमारा नंबर आगे आएगा ही आएगा।
आगे देखिए, दो तीन पल ही देर यूँ ही यूँ भी हो जाती। कभी कभी सबसे पहले सवाल कर सकने की उलझन के कारण कहीं भूल भी हो जाती। और कई बार क्या होता है हमको क्लास में कि हमको अगर कोई टास्क दिया जाता है टीचर के द्वारा, उस टास्क को पूरा करना और उसमें फ़र्स्ट आने के लिए हम इतना भरसक प्रयास करते हैं कि आ तो जाते हैं फ़र्स्ट, लेकिन उसमें कुछ ना कुछ हमारी मिस्टेक निकल जाती है, गलतियाँ निकल जाती हैं। तो ऐसा ही उसके साथ हो रहा था। मतलब कुछ ना कुछ इस इस जल्दबाजी के चक्कर में उससे कुछ ना कुछ भूल हो जाती थी। मास्टर साहब शाबाशी देते तो बनवारी और खन्ना को और डांटते तो खलीफ और महेश का नाम लेकर। अगर किसी, यानी कि आपकी क्लास में अगर कोई इंटेलिजेंट बच्चा होता है तो टीचर दो ही बच्चों के नाम याद रखती है, दो तरह के बच्चों के। या तो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बच्चा होगा, उसका नाम ध्यान रखेगी, है ना? और या फिर बहुत ज़्यादा डफर जो बच्चा होता है, कमज़ोर बच्चा होता है या शैतान बच्चा होता है, उनका याद रखता है। जो हमारे एवरेज बच्चे होते हैं, उनका ना तो नाम याद रहता है और वो फिर वो हमेशा एवरेज ही रह जाते हैं। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि मास्टर साहब शाबाशी देते तो शाबाशी कब दी जाती है? कुछ अच्छा काम करने के बाद, है ना? तो बनवारी और जो खन्ना था उसको शाबाशी मिलती थी और अगर डांटते थे तो खलीक और महेश का नाम लेकर, यानी कि वो दोनों बच्चे क्लास में लास्ट में आते थे। और जो गुरदास नाम का जो बच्चा था वो एवरेज बच्चों में था, तो उसके ऊपर ध्यान जाता ही नहीं था। इस चीज़ को आप अपने आप को उस क्लास में रख कर देखोगे तो कहानी में और ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा। मान लो ये कहानी आपके साथ ही हो रही है और आपके क्लास में ही हो रही है और जो ये सारे बच्चे हैं वो आपके क्लास में हैं और हमारा स्कूल जब चल रहा है तब क्या क्या कैसे कैसे होता है वो सारी चीज़ आप अपने आप को वहाँ पर रखोगे तो जल्दी समझ में भी आएगा और उसमें इंटरेस्ट भी आएगा चैप्टर में। आगे देखिए, नाम जब कभी लिया जाता तो बनवारी, खन्ना, खलीक और महेश का ही, गुरुदास बेचारे का कभी नहीं। यानी क्योंकि क्यों नहीं लिया जाता था? ना तो वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बच्चा था, होशियार बच्चों की गिनती में आता था और ना बहुत ज़्यादा डफर बच्चों की गिनती में आता था, एवरेज बच्चों की गिनती में आता था, तो इसलिए उसका नाम नहीं लिया जाता था। क्लियर?
Yes ma'am.
ऐसी ही हालत व्याकरण और अंग्रेजी की क्लास में भी होती थी। जब अंग्रेजी की क्लास और व्याकरण की क्लास होती थी उस समय भी गुरदास के संग ऐसा ही कुछ होता था। कुछ लड़के पढ़ाई लिखाई में बहुत तेज होने की प्रशंसा पाते और कोई डांट डपट के प्रति द्विदंत होने के कारण बेंच पर खड़े कर दिए जाते।
इसका मतलब क्या है?
जिस पर
एट नंबर पे देखो इसका।
जिसका कोई प्रभाव ना पड़े।
मैम जिस पर कोई प्रभाव ना पड़े।
जिस पर को, जिसका जिस पर कोई प्रभाव ना पड़े।
अप्रभावित।
अप्रभावित।
अप्रभावित हाँ। यानी कि कुछ बच्चे आपकी क्लास में ऐसे होते हैं जिनको अगर डांट भी दो तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर उनको प्यार से भी समझाओ तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ऐसे इस तरह के जो बच्चे होते थे उनको बेंच पर खड़ा कर दिया जाने से लोगों की नज़र में चढ़कर नाम कमा लेते थे। गुरदास बेचारा दोनों तरफ़ से ही बीच में रह जाता था। क्लियर हो गया? ना तो वो इंटेलिजेंट बच्चों की गिनती में आता था और ना वो बेकार बच्चों की गिनती में आता था।
Yes ma'am.
क्योंकि गुरदास का मानना था चाहे कैसे भी हो, चाहे अच्छाई में हो या बुराई में हो, लेकिन नाम आना चाहिए, लोग आपको नाम से जानने चाहिए। इसी कारण से आ, वो कहते थे कि जो बेकार बच्चे होते हैं जिनका डांट वाट का भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता था, जब उनको बेंच पे खड़ा कर दिया जाता था तो भी क्लास के ज़्यादातर लोग उसको जान जाते थे। क्लियर हो गया? आगे देखिए,
Yes ma'am.
Yes ma'am.
इतिहास में, इतिहास मतलब क्या होता है? हिस्ट्री वाला सब्जेक्ट, एसएसटी में जो आता है आपका।
जी।
इतिहास में गुरदास की विशेष रुचि थी। विशेष रुचि का मतलब बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। जैसे होता है ना, आपको किसी को मैथ्स बहुत अच्छा लगता है, किसी को हिंदी बहुत अच्छा लगता है, किसी को इंग्लिश बहुत अच्छा लगता है। तो जो गुरदास था, गुरदास का जो इंटरेस्ट था वो था किसके अंतर्गत, किसमें था?
इतिहास।
हिस्ट्री
इतिहास।
हिस्ट्री में, इतिहास में, है ना, विशेष रुचि थी।
इतिहास।
शेरशाह सूरी और खिलजी की चढ़ाइयाँ, ये सब उसमें आप एसएसटी में पढ़ोगे आगे, अभी तो आपके आया नहीं होगा।
मैम हमने पढ़ा है शेरशाह सूरी और वगैरह के बारे में।
आ गया।
पढ़ लिया? ओके, तो फिर तो आप जानते हो। तो शेरशाह सूरी और खिलजी की चढ़ाइयाँ और अकबर के शासन के वर्णन उसके मस्तिष्क के सचित्र होकर के चक्कर काटते रहते थे। अब मस्तिष्क में सचित्र होकर चक्कर काटने का मतलब होता है कि जब वो वो ये सब चैप्टर पढ़ता था तो उसे ऐसा लगता था कि यानी कि वो सारी चीज़ें जो टीचर उसको समझा रही है या बता रही है या जो बुक में लिखा है वो सारा एक पिक्चर के भांति उसके सामने चलता रहता है। जैसे एक चलचित्र होता है ना, चलचित्र मतलब पिक्चर चलती, फिल्म चलती रहती है कि मेरे सामने ये सीन हो रहा है, तो वो इतना
मैम दिमाग में सेट हो जाता है।
हाँ एक पिक्चर की तरह चलने लग जाता है, तो उसकी एक इमेज उसके मस्तिष्क में छप जाती थी कि हाँ वो इस तरह से लड़ाई हो रही है, इस तरह से अकबर का ऐसा होता होगा, अकबर दिखने में ऐसा लगता होगा, तो वो सारी चीज़ उसके सामने चक्कर काटने लग जाते थे। वैसे ही शिवाजी के अनेक किले जीतने का वर्णन भी, और इसके साथ में अकबर के साथ में शिवाजी ने जो किले फतेह किए थे, जीते थे, उन सब का वर्णन भी जब वो पढ़ता था तो उसको बड़ा अच्छा लगता था, इंटरेस्ट लेके पढ़ता था। वह अपनी कल्पना में अपने आप को शिवाजी की तरह ऊँची नोकदार पगड़ी पहने और छोटी दाढ़ी रखे, वैसा ही चोंगा पहने, तलवार लिए सेना के आगे घोड़े सर पर दौड़ाता हुआ देखता था। यानी उसकी इमेजिनेशन पावर इतनी अच्छी थी कि वो अपने आप को शिवाजी की तरह ही समझने लगता था कि यानी कि शिवाजी की जब बात चलती थी तो उसे लगता है वो शिवाजी नहीं, मैं वहाँ उनके स्थान पर बैठा हूँ और घोड़े पर दौड़ रहा हूँ। क्लियर हो गया? आगे है, इतिहास को यूँ मनस्थ कर लेने या इतिहास में स्वयं समा जाने। मनस्थ मतलब क्या होता है?
याद करना।
मन के अंदर उस चीज को स्मरण कर लेना, है ना। इतिहास को यूँ मनस्थ कर लेने और इतिहास में स्वयं समा जाने पर भी गुरदास को इन महत्वपूर्ण घटनाओं की तारीखें और सन याद न रहते। देखो अब इसमें एक चीज होता है, आप में से कुछ बच्चे भी ऐसे होते होंगे कि कुछ चीज़ें आप बहुत अच्छी तरह समझते हो, जो टीचर समझा रही है, कोई भी सब्जेक्ट हो, वो आपको बहुत अच्छी तरह समझ में तो आ गया, उसको समझ तो लेते हो, लेकिन उसका बारे में जब आपसे पूछा जाता है तो आप कोई रिप्लाई नहीं कर पाते हो। याद तो आपको सारा है, बट आप उसको दिमाग में उतार तो लेते हैं, लेकिन दिमाग से वापस शब्दों के माध्यम से हम उसको बता नहीं पाते। कुछ बच्चे आप में से ऐसे होते हैं कि जो, एक सेकंड बेटा, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो मैम की बात चलते फिरते सुन रहे हैं, जैसे कंटिन्यू नहीं सुनते, लेकिन जब उनसे कोई प्रश्न पूछा जाता है तो उसका वो फौरन जवाब देते थे, ठीक है, क्योंकि उनका इमेजिनेशन तो अच्छा होता है, साथ में उनकी
मैम कुछ टाइम ऐसा होता है कि हमें सारी चीज़ें याद रहती है। इनफैक्ट हम आंसर भी दे लेते हैं लेकिन मैम तारीखें वगैरह याद नहीं रहती है।
हाँ, तारीखें नहीं आती, किसी का मैथ्स कमजोर तो तारीखों में कंफ्यूजन हो जाता है। तो यहाँ गुरदास के संग ऐसा है कि वो अपने आप का इमेजिनेशन तो उसका बहुत अच्छा था, वो उन सबको बड़े इंटरेस्ट से पढ़ता भी था और अपने आप को उसकी जगह रखकर सोचता भी था, लेकिन उसकी परेशानी ये थी कि उसको याद नहीं रहता था, उसके सन वगैरह याद नहीं रह सकते थे, याद नहीं रह पाते थे, क्योंकि गुरदास के काल्पनिक ऐतिहासिक चित्रों में तारीखें और सन का कोई स्थान नहीं था। अब इसका मतलब ये है कि जो गुरुदास नाम का बच्चा था उसको अपने आप को शो ऑफ करने का तो अच्छा लगता था, उसको था कि लोग मुझे अपने नाम से जाने, ये जो बड़ी बड़ी हस्तियां थी उनको लोग जानते हैं, तो ऐसी ही इमेजिनेशन उसकी थी कि मेरे को भी लोग इसी तरह से जाने, हर व्यक्ति मुझे जाने, लेकिन उसके साथ में उसके जो तारीख और सन था उसका कोई महत्व नहीं था उसके लिए, उन सब चीज़ों में वो महत्व नहीं रखता था। परिणाम यह होता था कि इतिहास की क्लास में भी गुरदास को शाबाशी मिलने या उसका नाम पुकारे जाने का समय न आता था, यानी किसी भी सब्जेक्ट में उसका नाम मतलब कोई टीचर अलग से नहीं लेता था।
ठीक है? कुछ तो बच्चे होते हैं कि ठीक है, हमारा नाम लिया तो ठीक है, नहीं लिया तो ठीक है। लेकिन कुछ बच्चों को आदत होती है कि वो अपनी आ, को प्रेजेंट करना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, अपने आप का प्रेजेंटेशन करना चाहते हैं। तो ऐसा ही गुरदास के संग था मतलब उसका इतिहास में रुचि होने के बाद में भी उसका नाम नहीं लिया जाता था। परिणाम यह होता था कि इतिहास की क्लास में भी गुरदास को शाबाशी मिलने या उसका नाम पुकारे जाने का समय न आता। सबके सामने अपना नाम पुकारा जाता सुनने को गुरदास की महत्वाकांक्षा उसके छोटे से हृदय में इतिहास के अतीत के बोझ के नीचे दबकर सिसकियाँ सिसकती रह जाती थी। मतलब वो हमेशा ये उम्मीद लगा के रखता था कि काश मेरा नाम पुकारा जाए या लोग मुझे मेरे नाम से जाने, लेकिन ये सब बातें उसको ऐसा लगता था कि ये जीवन में संभव नहीं हो पाता था। ऐसा लगता था अतीत यानी जो बीता हुआ समय है, ऐसा लगता है उसी तरह जैसे इतिहास में पुरानी चीज़ों को बीते हुए समय को दोहराया जाता है, ठीक उसी के संग भी ऐसा ही कुछ हो रहा है। इस पर इतिहास के मास्टर साहब का प्राय यह कहते रहना कि दुनिया में लाखों लोग मर जाते हैं, परंतु जीवन वास्तव में उन्हीं लोगों का होता है जो मरकर भी अपना नाम ज़िंदा छोड़ जाते हैं। अब देखिए, पहले तो उसकी मनोस्थिति ऐसी थी कि वो खुद चाहता था कि मेरा नाम हाईलाइट हो, और ऊपर से जब टीचर ये वाले डायलॉग बोलते थे, ये वाले शब्द बोलते थे, तो उसको और भी ज़्यादा फील होता था। क्या कहना था उनका सर का कि दुनिया में लाखों लोग आते हैं, मर जाते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं जिनका नाम लोग जानते हैं या अपने नाम को ज़िंदा छोड़ जाते हैं। तो ऐसे कौन लोग होते हैं जिन्होंने जीवन में कुछ कुछ खास काम किया होगा, उन्हीं का ही हो सकता है ना। हर व्यक्ति का तो नाम याद नहीं रहता है। दुनिया में हमारे लाखों, हजारों, करोड़ों लोग रहते हैं, उनमें सभी का नाम तो याद नहीं रहता, कुछ लोगों का नाम हमें मुँह जवानी याद है, छोटे से छोटा बच्चा भी जानता है।
मैम जो हमारे लिए कोई विशेष होता है या उसने हमारे लिए कुछ विशेष किया होता है।
हाँ, जो केवल हमारे लिए नहीं, जो जीवन में कुछ विशेष काम करता है, ठीक है, कुछ विशेष खास काम करता है, उसका नाम लोग याद रखते हैं। तो वही इच्छा उसकी गुरदास की थी। गुरदास के सिसकते हृदय को एक और चोट पहुँचा देता था। पहले वो दुखी था इस बात से कि उसका नाम हाईलाइट नहीं हो पाता था, और ऊपर से जब ये सर की बात सुनता था तो उसको और ज़्यादा फील हो जाता था। ठीक है, आगे देखिए, अच्छा चैप्टर है, कैसा लगा चैप्टर?
मैम अच्छा मजे आ रहे हैं।
अच्छा है ना, इंटरेस्ट आ रहा है ना?
अच्छा है।
क्योंकि अगर हम इसको अपने हम में से हो सकता है आज मैं हूँ, हो सकता है मैं गुरदास की तरह सोचती हूँ, या आप में से जो लोग इसको सुन रहे हैं वो लोग गुरदास की तरह सोचते होंगे, तो हम में से बहुत से लोग ऐसे ही सोचते हैं।
Yes ma'am.
आगे देखिए, गुरदास अपने माता पिता की संतानों में तीन बहनों का अकेला भाई था, यानी उसके तीन बहनें थी और वो अकेला भाई था। उसकी माँ उसे राजा बेटा कह करके पुकारती थी। स्वयं पिता रेलवे के दफ्तर में साधारण क्लर्की करते थे। कभी कह देते थे कि उनका पुत्र ही उनका और अपना नाम कर जाएगा।
यानी कि उसके पापा रेलवे में थे, एक साधारण से कर्मी थे, काम करने वाले थे और उनका जब वो अपने पुत्र के लिए कहते थे कि उनका पुत्र ही उनका और उनका नाम कर जाएगा, यानी कि कुछ ऐसा काम करेगा जिससे उसका, उनका नाम रोशन हो जाएगा।
जिससे वो प्रसिद्ध हो जाएँगे।
हाँ रोशन हो जाएगा। ख्याति और नाम की कमाई के लिए इस प्रकार निरंतर दी जाती रहने वाली उत्तेजनाओं के बावजूद गुरदास कक्षा और समाज में अपने आप को किसी अनाज की बोरी के करोड़ों दानों में से एक साधारण दाने से अधिक अनुभव न कर पाता था। अब देखिए, क्या शब्द लिखे हैं यहाँ पर? जिस प्रकार से एक अनाज की बोरी में सभी दाने समान होते हैं, कुछ खास नहीं होता, आपने देखा होगा। लेकिन मान लीजिए उस अनाज की बोरी में से कोई रंगीन दाना होगा, है ना, किसी पे लाल कलर या हरा कलर चढ़ा होगा, तो फटाफट वो अपनी आँखों के सामने आ जाएगा और हम उसको निकाल के अलग कर लेते हैं या दिखाते हैं कि देखो देखो कितना सुंदर है। समझ रहे हो मेरी बात?
Yes ma'am.
तो इसी तरह से
Yes ma'am.
Yes ma'am.
जो गुरुदास था वो था, उसको ऐसा लगता था कि जैसे मान लो एक गेहूँ की बोरी भरे हुए में जैसे दाने, सारे दाने समान है, कुछ विशिष्टता नहीं है, लेकिन वो चाहता था कि मैं उस दाने के समान हूँ जो पूरी बोरी में से अलग ही दिखने वाला हो, हाईलाइट होने वाला हो। तो वो इस बात का उसे बहुत दुख होता था और उसके टीचर की बातें और अपने पिता की बातों को वो जब निरंतर बात सुनता था तो बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो जाता उस काम के लिए कि मेरा नाम हाईलाइट क्यों नहीं हो पाता है। आयु बढ़ने के साथ साथ गुरुदास का नाम कमाने की महत्वाकांक्षा उग्र होती जा रही थी। जैसे जैसे वो बड़ा होता जा रहा था, उसके अंदर ये भावना दिन पे दिन बढ़ती जा रही थी कि लोग मुझे अपने नाम से लोगों मतलब जानने लगे। परंतु उस स्वप्न की पूर्ति की आशा उतनी ही दूर भागती जान पड़ती थी। यानी कि स्वप्न, उसे एक ऐसा लगता था एक सपने की भांति है, जैसे सपना आँख खुलने पर चला जाता है, वैसे ही सिर्फ उसके मन की भावना रहती है, ऐसा कुछ उसके साथ नहीं होता था। बड़ी बड़ी कल्पनाओं के बावजूद भी वे अपने पिता पर कृपा दृष्टि रखने वाले एक बड़े साहब की कृपा से दफ्तर में केवल एक क्लर्क ही बन पाया। आगे देखिए, जिन दिनों गुरदास अपने मन को समझा कर यह संतोष दे रहा था कि उसके मोहल्ले में, मोहल्ले के हजार से अधिक लोगों में से किसी का भी तो नाम कभी akhbaar में नहीं छपा। देखिए क्या होता है कि जब हमारे मन में कोई महत्वाकांक्षा होती है, कुछ करने की इच्छा होती है और हम नहीं कर पाते, तो फिर क्या होता है, हम एक नया तरीका अपने आप को सेटिस्फाइड करने के लिए, अपने आप को सांत्वना देने के लिए हम अपने मन से ही कोई एक नया चीज़ निकाल लेते हैं। एग्जाम्पल देखें, मान लीजिए आपके एग्ज़ाम है या आपको कोई टास्क दिया, कोई प्रतियोगिता हुई और उसमें आपके सभी बच्चों ने भाग लिया और आपकी इच्छा है कि उस प्रतियोगिता में मेरा स्थान प्रथम स्थान पर आए, तो आप वो करते हैं। या इसका और अच्छा सा एग्जाम्पल दूँ, कि आपकी क्लास में टीचर आती है है ना? अगर आपका ना, आपसे कहती है कि बेटा किसी के पास एक रेड पेन है क्या? तो आप में से कुछ बच्चों के पास तो रेड पेन होगा तो भी कहते नहीं है मैम, खत्म हो गया, नहीं चल रहा, कल लाया था, आज नहीं है। लेकिन कुछ बच्चों का होता है कि नहीं, मैम मेरा रेड पेन लेकर के यूज़ करेगी। तो वो इतना जल्दबाजी में फटाफट निकाल करके उस पेन को देना चाहेंगे कि मैम मेरा पेन यूज़ करे। ठीक है, समझ रहे हो ये बात? तो अपने आप को, है ना, तो अच्छा अब उसमें होगा क्या, आपको अच्छा लगता है नहीं मैम ने मेरा, और उसमें क्या होता है कि मान लीजिए दो बच्चों ने एक साथ रेड पेन दिया, तो जिसका पेन मैम ने ले लिया ना, उसके लिए आप बहुत खुश होते, देखा मेरा पेन लिया मैम ने, ठीक है।
Yes ma'am. Yes ma'am.
तो ऐसी हमारे मन में भावना होती है एक बच्चे में, या हम बड़े भी हो जाते तो हमारे मन में ये भावना रहती है कि ये काम मेरे द्वारा होना चाहिए। तो ऐसी ही भावना लेकर गुरदास चलता था। और फिर क्या दूसरी चीज में क्या समझा रही थी इस लाइन का मतलब कि हम अपने मन को समझा लेते हैं। हाँ क्या बोलो?
मैम मैथ्स की लिंक आ गई है।
मैम मैं आ गई है।
Yes ma'am.
ओके चलिए ठीक है, कितना और बचा है? हाँ बड़ा है, कल करेंगे। ओके अच्छा लगा
Yes ma'am.
है ना।
Yes ma'am.
यहाँ पे Right, यहाँ पे राइट कर लीजिए, जिन दिनों गुरुदास अपने मन को समझा कर, यहाँ राइट कीजिए।
Yes ma'am.
कल से हम कल इसके आगे का कल देखेंगे। Okay Okay बेटा,
Yes ma'am.
Bye ma'am.
Yes ma'am. Bye ma'am.
bye बच्चे,
Bye ma'am.
Bye ma'am.
Bye बच्चे।